कन्या शुमंगला योजना बेटी को 15,000 रुपए देगी शरकार जी हाँ दोस्तों आपको पता होगा कि उत्तर प्रदेश में कन्या शुमंगला योजना चल रही है बेटियों के लिए जैसा कि नाम से इस उनच्छित है कि ये श्कीम बेटियों के लिए है तो इसमें फॉर्म अपलाई होना इस्टार्ट हो गए है ऑनलाइन फॉर्म अपलाई हो रहा है लेकिन उसके पहले आपको एक फॉर्म डाउनलोड करना पड़ता है उसको भरकर स्कैन करके अपलोड करना पड़ता है तो आज मैं इसकी बारे में बात करें कि आब इदन कौन कर सकता है ये भी ए देलिक साथ बताऊँगा आवी दिन कौन कर सकता आवस्यक दस्तावेज तता ओनलाइन अपलाई करना भी बताऊँगा और फॉर्म कहां से डाउनलोड करेंगे आप यह भी मैं फुल जानकारी आपको देने वाला हूँ तो बने इस बीडियो में लगातार मैं हूँ पहुं शाकड़ा और आप देख रहे हैं दोस्तों अपना चनले हेल्प नहीं हैं तो प्रीज दोस्तों जुरू सब्सक्राइब करें शायशत वेल एकन प्रेस करें जिससे मेरे आने वाले सभी बीडियो आप लगातार देख सकें यहाँ पर मैं लगातार अपडेटर ग्रीडियो लाता रहता हूँ जो भी गवर्मेंट से रिलेटर होता है और दोस्तों हमारा एक सेगन चलने इसमाल हाउश प्लांस इस पर मैं घर के नक्से डालता हूँ जिसका लिंक देख सकते हैं तो फूल डेटियल जाने के लिए जो 15,000 रुपए दिया जाना है वो 6 चलनों में दिया जाना है आप इसका फूल डेटियल में इस वेबसाइट पर दिया है फिलाल मैं यहाँ पर सिर्व आपको आवश्यक चीज़े हैं बताऊंगा तो यूपी करना शुमंगला यूजनम कितनी किस्तों में मिलेंगे रुप किया जाएगा अगर आपकी बेटी चलन बता दू और इसके बाद में आपसे दस्ताबेज और कौन अपलाई करेगा वही बता दू तो जब आपकी बेटी का जन्म होगा तो आपको 2,000 रुपए दिये जाएंगे और बालका का जब पून ठीका करन हो जाएगा एक साल बात तो 1,000 रुपए फिर से आपके अकाउंट में आजाएंगे और चालू से च्छनक वजदलक कच्छा क्लास फ़स्ट में जो एडिविशन लेगी लगी तो 2,000 रुपए फिर से आपको दिये जाएंगे आपके डारेक्ट अकाउंट में आएंगे तीन वर्सकी आई यहां पर अधिक होनी चाहिए जब कच्छा 6 में दाखला लेगी लगी तो आपको 2,000 रुपए फिर से गवर्मेंट देगी और जब कच्छा 10 में लेगी तो 3,000 रुपए गी और जब बालका 10 में पास हो जाएगी तो आपको 5,000 रुपए फिर से दे दी जाएंगे तो तो टोटल पंद्रह हाजार रुपए मिलने वाले हैं यहां पर बेटियों का सरकार ने बहुत ही धान रखा है जिसमें यह बेटियों को आप पढ़ाएं भी ठीका करन भी करा हैं मतलब सारी स्टेज को रखा गया इसी लिए उन्होंने च्छे चरणों में यह सिस्कूं के लागू किया है अगर हम बात करें कि इसमें आप प्लाई कौन कौन कर सकता है यह एक इंपॉर्टेंट कोश्चन है क्या इसमें नहीं लड़कियां जो जर्म ले रही हैं उनको ही अपलिकेशन होगा उनको ही आवे दिन करना को है लेकिन ऐसा नहीं है अगर सब्सक्राइब आपके लड़की मैं आपको दिखा देता हूं कहां से डाउनलोड करना है तो जैसे आप नीचे आएंगे डाउनलोड करने आपके सामने एक फॉर्म ओपन होकर आ जाता है और यह फॉर्म देखीगा यह आपको पहले भरना है जैसे बाल लिका के शाहत आवेदक का नवीदम पाशपोर्ट सा सक कि जो आपके करना है अबने खाला अपने फादर से का नियम यह नहींड रहता है जो भी वावक होगा इसके बाद इसक की condensed के साथ है जो भी वावक करना होह की है तो मद्धा फॉर्म भर लेना है जोभि यह यहां पे agreement कि घुझ जाह、 सारा चीज भरने की बाद आपको यहां पर एक सपत पत्र भी देना होगा, इसको सपत पत्र 10 रुपई के स्टाम पेपर पर देना होगा, यह सपत पत्र आपको 10 रुपई के स्टाम पेपर प्रिंट कराके और भरने के बाद आपको, यहां पर यह पूरा फॉर्मेट है, जो कि मैंने वेबसाइट पर द आप इसका ओनलाइन अप्लाई कैसे करेंगे तो इसके लिए आप नीचे जैसे आते हैं विजिट दौ ऑफिशल वेबसाइट आप यूपी कन्या शुमंगला योजना आप ऑफिशल वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं सब्सक्राइब करेंगे तो देखिए यहां पर आपक सब्सक्राइब करें इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे ठीक है यहां तो डारिक्टी आप हमारी वेबसाइट से डारिक पहुंच सकते आप लाइए ऑनलाइन पर शुमंगला योजना जैसे आप राएंगे तो आपके साने फॉर ओपन हो जाए का फॉर्मेट और आपको कुछ पर जैसे पर जैसे क्लिक करेंगे तो मुक्क मत्री कन्या शुमंगला योजना के तहत पंजीकरन आवेदक का वेबसाइब का अबड़क का डेटल भरना पहले स्टार्टिंग में दिखिएगा बालका कि शाथ आवेदक का शंबन जिसे पॉद्धा माता के नाम से बहर रहे ह तो माता जी का जोगा उंके डड़की का माता का अभर नंबर ढालना होगा और आवेदक का नाम जो मतलब की माता की नाम यहाँ पर देना है ठीक है और जो रेलेशन क्या होगा उनके फादर्च का नाम टूटल नंबर अवीनिफिजरी चाइल्ड और फैमली और एक बात eligibility आप देख सकते हो यहाँ पढ़ सकते हो करने समल योज़बां पात्रता क्या है इस योज़ नंहीं निएक लाहरती कि उधिया जाएगा जनप प्रणर्पर्दôm के पास ब lado अचाहिए तो यह eligibility और भी आप पढ़ सकते हैं तो यह form भरेंगे application type और अपना एक district एक ID password आपको password बनाना होगा और इसके बाद I confirm पर capture डाल का change as much OTP तो आपके जो मुआल नमबर डाला माँ OTP जाएगा आपका login ID और password यहां से मिल जाएगा और इसके बाद login ID password मिलने के बाद आपको यहां पर अपना login ID और password डाल कर फिर से login करना होगा और इसका form पूरा upload होगा जो आपने documents से रखे हैं जो form भरा है आपका अधार, card, photo और शिकनेचर यह शारी चीने अपलोड होगी तो यह पूरा आप upload करने के बाद यह आपको form complete होगा तो अगर आप चाहते हैं कि मैं full video दूँ कैसे documents upload करने हैं और कैसे इस form को fully total video काफी लंबा हो सकता है बट मैं कई parts में बना दूँगा अगर आप recommend करते हैं, अगर आप comment करें कि हाँ मुझे शोकन्या, शम्रदी, शोरी शुमंगला, यूजना के तहट आप online apply करके दिखाएं तो हम आपके video ज़रूद करेंगे तो information कैसी लगी, आपको form download कहां से करना है, मैंने बता दिया eligibility क्या है, और कौन apply कर सकता है तो यह भी बता दिया, तो please video को like से ज़रूद करें और अगर चनल को subscribe नहीं किया, तो please